जय हिंद, Ram Ram. हम तुम लोगों से अगर कहें कि एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट मान लो और वजन तुम्हारा घटना एकदम स्पीड अप हो जाएगा या बहुत स्पीड में वजन घटने लगेगा, तुम एग्री नहीं करोगे, हमें पता है, लेकिन करना पड़ेगा आज नहीं तो कल, क्योंकि जो बढ़ा हुआ पेट, तुम्हारी तोंद निकल रही है, जो चर्बी बढ़ रही है, ये सिर्फ तीन एक्सरसाइज से कम नहीं होती। जो तुम वीडियो देखते हो ना कि सिर्फ तीन एक्सरसाइज से यहाँ का फैट हटा लो, नहीं होता। ये सब तुम्हें सिर्फ मिसगाइड कर रहे हैं और कुछ नहीं। मेरे चैनल, इस चैनल को बनाने का मोटिव ही यही था कि हम इतनी तरीके की जो डम्ब तरीके की एडवाइसेज हैं इनको सबको हम बस करें, ठीक है। सबसे पहली चीज़ यार ये याद रखो कि घर के खाने से कभी भी किसी का वजन नहीं बढ़ा है। गांव में अगर ऐसा होता तो गांव में हम लोग शुरुआत से ही आठ आठ दस दस रोटी खा जाते थे और पता नहीं कितना घी तेल खा जाते थे, कभी शरीर पे फैट नहीं आया। अभी क्यों ये चीज़ें हो रही हैं, इस चीज़ पे थोड़ा सा गौर करो। हम बात कर रहे हैं सिर्फ एक चीज़ की, fast food, junk food, oily, ये छोड़ दो। ये छोड़ने का मतलब ये नहीं कि ज़िंदगी भर के लिए त्याग दो, हफ्ते में या महीने में एक बार कंज्यूम करो, that's it. हम ये क्यों कह रहे हैं उसके ऊपर थोड़ा सा समझने की कोशिश करो। इसके बहुत सारे रीज़न है। सबसे पहला, सबसे छोटी चीज़ जो मिलती है मार्केट में वो होती है समोसा, जो हम डेली बेसिस पे कंज्यूम करने लगे हैं सुबह के ब्रेकफास्ट में। सबसे छोटी डिश होती है समोसा, और वो सबसे ज़्यादा डेढ़ सौ कैलोरी से शुरुआत हो जाती है हमारी जो गंदी डाइट है, डेढ़ सौ कैलोरी से। समझने की कोशिश करना पहले, डेढ़ सौ कैलोरी से स्टार्ट हो जाती है। और जितने तुम फास्ट फूड की रेंज देख लो, कोई भी तुम फास्ट फूड में चले जाओ, मैक्सिमम जो कैलोरीज तुम्हें एक मील से मिलेंगी वो मिलेंगी छः से साढ़े छः हज़ार कैलोरीज, छः से साढ़े छः हज़ार कैलोरीज सिर्फ एक टाइम की मील से। और ये तुम लोग फोकस नहीं करते हो, ये बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हो। तुम्हें लगता है एक टाइम ही तो बाहर खाया है, वजन कम क्यों नहीं हो रहा है। यही रीज़न है, क्योंकि तुम फास्ट फूड चाहे जितना कम से कम खाओ, हमने यही बोला कि जो बेसिक एक लिमिट होती है वो डेढ़ सौ कैलोरीज होती है। डेढ़ सौ कैलोरीज के नीचे फास्ट फूड हो ही नहीं सकता है कोई भी, कोई फास्ट फूड डेढ़ सौ कैलोरीज के नीचे नहीं है। और जो एक्सीड लिमिट कर जाती वो सात हज़ार तक पहुँच जाती एक मील में। अब ये समझ के देखो कि अगर तुम मान लो कोई भी एक दो मील खा ली, हज़ार दो हज़ार कैलोरीज भी ले ली, तो तुमने अपनी दिन भर की जो चीज़ें खानी है वो तुमने एक, एक बार में ही इंक्लूड कर ली अपने अंदर। दिन भर में जो तुम्हें कैलोरीज खानी थी वो तुमने एक बार में ही ले ली। अब तुम घर जाके खाना भी खाओगे, सारी चीज़ें खाओगे, तो वो कैलोरीज कितनी बढ़ती चली जाती हैं। सिंपल सा लॉजिक हम बता रहे हैं, अगर इसमें साइंस में घुसेंगे तो टाइम बहुत लग जाएगा और शायद बहुत से लोगों को समझ में ना आए, इसलिए हम डायरेक्ट बात कर रहे हैं, ठीक है। तो हम जब ये कहते हैं कि सिर्फ तुम ये फास्ट फूड अपनी डाइट से हटा दो, तो सबसे पहला है तो कैलोरीज खत्म। दूसरी चीज़ ये होती है कि ये इसमें शुगर सोडियम इतना ज़्यादा होता है कि तुम्हारा ब्लड शुगर लेवल एकदम से स्पाइक करता है, एकदम से क्रैश होता है। इससे तुम्हारा मेटाबॉलिज्म बर्बाद हो रहा है। मेटाबॉलिज्म मतलब समझ रहे हो, जो खाना खाया है वो एनर्जी में जो कन्वर्ट होता है, अगर एनर्जी में कन्वर्ट नहीं होगा तो फैट बनेगा। तो दूसरा रीज़न यही है कि सोडियम और ये नमक, सॉरी चीनी, ठीक है, सोडियम और शुगर दो चीज़ें इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में होती हैं जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम होती है। तो अगर सिर्फ फास्ट फूड छोड़ देते हो, सिर्फ फास्ट फूड, एक बार ये सोच के देखो कि हम एक महीने के लिए फास्ट फूड छोड़ देंगे, अपनी बॉडी में चेंजेस देखना। एक बार चेंजेस देखने की कोशिश भी करोगे ना तो समझ में आ जाएगा कितने चेंजेस हुए हैं। तुम्हारा वजन एकदम से घटने लगेगा क्योंकि तुम्हारी एक्टिविटी तो उतनी है, कैलोरीज तुम डाउन करते चले जा रहे हो तो वजन अपने आप घटेगा। इसमें तुम्हें किसी तरीके की रॉकेट साइंस की जरूरत नहीं है, इसमें एक common sense, basic common sense की जरूरत है कि अगर तुम अपनी डाइट से फास्ट फूड, जंक फूड एक बार के लिए एलिमिनेट कर दोगे, एक महीने में रिजल्ट दिख जाएंगे। सिर्फ एक महीने में तुम्हें एक महीने में समझ में आ जाएगा कि वाकई में हमारा वेट चेंज हो रहा है, हमारी हैबिट बिल्डअप अच्छी हो रही है। लेकिन ये करना पड़ेगा, ये करने से होगा, ये सिर्फ मेरी वीडियो देख के मोटिवेट होके कभी नहीं होगा, ट्राई करना पड़ेगा। एटलीस्ट 28 दिन के लिए तो फास्ट फूड को छोड़ सकते हो और मरोगे नहीं, ये ध्यान रखो, मरोगे नहीं बिल्कुल भी। घर का खाना भी वन ऑफ the best खाना होता है अगर इसको सही तरीके से बना पाओ। ठीक है, Ram Ram, जय हिंद।